उस तो शार्क को खाना खिलाने पर लड़का एक दिन शार्क में बदल जाता है। समुद्र के बीच मौजूद जहाज पर ये बच्चा अपने पिता के साथ मिलकर शार्क को रोज खाना खिलाया करता था। और इसी वज़े से इन शार्क को इस बच्चे से काफी लगाव हो गया था लेकिन एक दिन यहां तेज तूफान आज जाने के कारण इनका जहाज पूरी तरह से तूटकर पानी में दूब गया पर ये बच्चा लाइट बोर्ड में बैटकर सुरक्षित बच गया क्योंकि पिता ने जहाज के ढूबने से पहले ही अपने बच्चे को लाइट बोर्ड में बैठा दिया था लेकिन वो खुद को नहीं बच्चा सका बच्चा अपने पिता की मौत से बहुत ज़्यादा दुखी हो गया था और इसलिए शार्क होसला देने के लिए इस बच्चे के पास आती है और एक आइलेंड पर लेकर आ जाती है जहाँ पर पहले से ही कई सारी शार्क थी ये सभी शार्क मिलकर इस बच्चे को पालती है और अपने जैसा बनने के लिए इस बच्चे को समुधर में तैरने और सास लेने की ट्रेनिंग देती है एक दिन जब ये बच्चा पानी से तैर कर बाहर आकर अपनी पसली पर हाथ फेर कर देखता है तो उसके भी शार्क जैसे कर टैंक डोरसल फिन बन जाते हैं और जब समय बीच जाता है तो ये बच्चा बढ़ा होकर इस लड़के की फिश दोर में आकर फंच जाता है और ये लड़का इसको अपने घर लाकर फिश टैंक में बंद कर देता है